दिल्ली में होने वाले चुनाव से पहले आम आदमी पार्टी की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal शीश महल के मामले में घिरे हुए हैं। शीश महल को लेकर जो खुलासे हो रहे हैं उससे आप बैकफुट पर है। दिल्ली के लोगों ने देख लिया है कि कैसे आम आदमी बनने वाले Arvind Kejriwal सत्ता मिलते ही खास आदमी बनकर शीश महल में रईसों की तरह परिवार के साथ रह रहे थे, लेकिन अब जो खुलासा हुआ है उससे सब चौंक गए हैं। दर्शकों, Arvind Kejriwal कहते थे कि अगर हम चुनाव जीत गए तो बिजली पानी का बिल माफ कर दूंगा, लेकिन दोस्तों समझने की जरूरत यह है कि Arvind Kejriwal ने दिल्ली के शासन में लगभग 10 साल रह गए, लेकिन काम के मामले में वो जीरो बटा सन्नाटा ही है। दोस्तों, आज अगर दिल्ली के हालात पर आप नजर डालो तो प्रदूषण के हाल दिल्ली में वही है। वहीं पानी के मामले में भी आप सरकार फेल है। दिल्ली वालों को आपकी सरकार साफ पानी भी नहीं पिला पा रही है। वहीं गर्मी के दिन में पानी की भी किल्लत हो जाती है। वहीं बिजली का बिल किसी का ज्यादा आ रहा है तो किसी का कम आ रहा है। दर्शकों, समझने की जरूरत यह है कि अगर फिर से दिल्ली की सत्ता में आ गई आपकी सरकार तो दिल्ली वालों को क्या मिलेगा। इस मामले में BJP ने खुलासा कर आपको घेर लिया है। क्या है खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल BJP सांसद Basuri Swaraj ने दिल्ली की आम आदमी पार्टी सरकार पर तीखा हमला बोला और कहा कि अगर फिर से इनकी सरकार बन गई तो एक बात तो तय है कि दिल्ली की जनता को भारी भरकम बिजली बिलों का सामना करना पड़ेगा। उन्होंने आप सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा है कि इनकी लापरवाही की वजह से दिल्ली की जनता पर दोहरी मार पड़ी है और जनता पर इक्कीस हजार करोड़ रुपए का कर्ज का बोझ लाद दिया गया है। Basuri Swaraj ने दिल्ली के मुख्यमंत्री Atishi और पूर्व सीएम Arvind Kejriwal से पूछा है कि दिल्ली की जनता के साथ कब तक ऐसा विश्वासघात होता रहेगा। मीडिया से बात करते हुए Basuri Swaraj ने कहा है कि ये बात तो निश्चित है कि अगर चुनाव के बाद आम आदमी पार्टी की सरकार चुनकर आ गई तो दिल्ली की जनता को बहुत ज्यादा बड़े और भारी बिजली के बिलों का सामना करना पड़ सकता है। आम आदमी पार्टी की लापरवाही के कारण दिल्ली में दोहरी मार पड़ी है। एक तरफ तो इन्होंने रेगुलेटरी एसेट्स की अनुमति दे दी, इसके बाद Basuri Swaraj कहती हैं कि ये है टैरिफ पॉलिसी। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार यानी Delhi Sarkar के लिए ये एक बाध्यकारी डॉक्यूमेंट है। इसकी धारा 8.2.2 कहता है कि रेगुलेटरी एसेट्स की जो परमिशन है वो बहुत ही रेयर केस में देनी चाहिए, जैसे कि अगर किसी प्रकार की कोई प्राकृतिक आपदा आ जाए। Basuri Swaraj ने आगे कहा कि पिछले 10 सालों में ऐसा क्या था कि Delhi Sarkar ने रेगुलेटरी एसेट लगाने की अनुमति दे दी। इसके साथ ही ये क्लॉज ये भी कहता है कि आपको इसकी रिकवरी 7 वर्षों के अंदर करनी है, लेकिन Delhi Sarkar ने रेगुलेटरी एसेट्स की रिकवरी के लिए कोई कदम नहीं उठाए और इसके कारण दिल्ली की जनता पर इक्कीस हजार करोड़ रुपए का कर्ज लाद दिया है।
Basuri Swaraj ने यह भी कहा कि उस पर दोहरी मार इसलिए है कि डिस्कॉम को जो पैसे Delhi Sarkar को देना था, यानी जो दिल्ली की जनता का पैसा है, वो छब्बीस हजार करोड़ रुपए Delhi Sarkar ने उसको रिकवर करने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाया है। मैं पूछना चाहती हूं माननीय मुख्यमंत्री Atishi जी से और माननीय Arvind Kejriwal जी से कि आप कब तक दिल्ली की जनता के साथ इस तरह का विश्वासघात करेंगे? आपको दिल्ली में सत्ता भोगने का कोई अधिकार नहीं है। दिल्ली की जनता अब बहाने नहीं बदलाव चाहती है। Aam Aadmi Party का प्रचार नहीं परिणाम चाहती है। दर्शकों, समझने की जरूरत यह है कि किसी भी हाल में दिल्ली की जनता ने फिर से Arvind Kejriwal को मौका दे दिया तो दिल्ली का हाल बेहाल होने वाला है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।